किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान चैनल में। किसान साथियों, आज लॉकडाउन का ग्यारहवां दिन है। हम सब घर पर हैं और मुझे उम्मीद है आप सब सुरक्षित होंगे। कई दिनों से मैं एक विषय पर अध्ययन कर रहा हूं। आपको याद होगा मैंने नींबू के बीजू पौधे ही क्यों ले भाग एक बनाया था और उसमें मैंने एक आप लोगों को आश्वासन दिया था कि बीजू पौधे बनाने के पीछे एक टेक्निक है जिसे विज्ञान में Polyembroyne कहते हैं, जिसका हिंदी में अर्थ होता है कि बहुभ्रूणता। अब कुछ लोग Polyembroyne के नाम पर किसानों को दिग्भ्रमित कर रहे हैं। क्या है ये Polyembroyne? आज मैं आपको बहुत साधारण शब्दों में समझाने की कोशिश करूंगा और आप इस वीडियो को ध्यान से सुनिए, और अगर एक बार में समझ नहीं आता तो आप इसको कई बार देखिए। मुझे पूरी उम्मीद ही नहीं, विश्वास है कि आपको इसके बारे में समझ आएगा कि ये इतना भारी भरकम शब्द, इसका नींबू के बीजू पौधों से क्या मतलब है। आपको याद होगा मैंने केंद्रीय नींबू वर्गीय अनुसंधान संस्थान नागपुर और डॉक्टर पंजाबराव देशमुख कृषि विद्यापीठ के वैज्ञानिकों की बातें सुनवाई थी। उन्होंने भी इस शब्द का इस्तेमाल किया था। इस पर एक मुझे बात बहुत अच्छी तरह याद आती है। एक मूवी थी जिसमें आनंद नाम की मूवी थी वो, और उसमें को जो राजेश खन्ना थे उनको एक कैंसर की बीमारी थी जो ब्लड कैंसर होता है, और इसे मेडिकल टर्म में एक बहुत भारी भरकम शब्द यूज किया जाता है। तो उससे अमिताभ बच्चन पूछते हैं तुझे पता है तुझे क्या बीमारी है? तो उसने उसका बहुत लंबा चौड़ा नाम लिया और मुझे पता है, फिर उत्तर दिया कि मुझे पता है मुझे ये ब्लड कैंसर है, यानी खून का कैंसर है और मैं इससे ज़्यादा दिन नहीं बचूंगा। तो मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूंगा और इसे समझने के बाद शायद आपको ये भ्रांति दूर हो जाएगी कि बीजू पौधे गुट्टी वाले पौधों से क्यों बेहतर होते हैं। ये Polyembroyne की सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। इसे हिंदी में बोलते हैं बहुभ्रूणता। अब हमारी संस्कृत जो लैंग्वेज है वो इतनी अच्छी है कि उसमें एक शब्द आता है संधि विच्छेद, यानी किसी शब्द को एक से अधिक शब्दों में बांट लीजिए। जैसे है यह बहुभ्रूणता। बहु का मतलब क्या होता है? एक से अधिक।
समझ में आ गया? भ्रूणता का मतलब क्या होता है कि एक भ्रूण होता है जिससे जीव की उत्पत्ति होती है। तो यानी जो नींबू के बीज हैं उससे एक भ्रूण बनता है, और बहु का मतलब है कि एक से अधिक भ्रूण बनेंगे और जितने भ्रूण होंगे उतने ही पौधे होंगे। लेकिन यह जो करेक्टरिस्टिक है, यह जो गुण गुण है, यह सभी बीजों में नहीं होता। इसकी बहुत पहले एक वैज्ञानिक ने इसकी खोज की थी और उसने बताया था कि सबसे अधिक यह नींबू वर्गीय पौधों में होता है। अब नींबू वर्गीय पौधों में नींबू भी होता है, माल्टा भी होता है, संतरा भी होता है, यह भी होता है। अब ये भ्रूण कैसे बनता है? फिर आपने देखा होगा कि किसी भी भ्रूण के बनने के लिए नर और मादा, इन दोनों की आवश्यकता होती है, लेकिन इस बीज से बनने में इनकी आवश्यकता नहीं होती। केवल मादा से ही आपके पौधे बनते हैं। तो बीज से एक से अधिक पौधे बनेंगे और इसीलिए वैज्ञानिकों ने ये कहा है कि साइट्रस के जो बीज हैं, नींबू के जो बीज हैं, उनमें अपने मातृ पौधे के गुण होते हैं। क्योंकि इसमें जितने भी गुण हैं, भ्रूण केवल मादा से ही बना है और ये प्रकृति का कमाल है। तो इसलिए ये संशय आपको बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि बीज से जो पौधा बनेगा उसमें उसी अपने मदर प्लांट के गुण होंगे जिसका वो बीज है। ये तो सत्य है। इसका मैं एक उदाहरण और देता हूँ आपको। आपने गेहूं का बीज देखा होगा, तो जो बीज हम बोते हैं गेहूं का वही गेहूं निकलता है, अधिकतर इसी तरह के होते हैं, लेकिन उनमें Polyembroyne नहीं होता, यानी बहुभ्रूणता नहीं होती। बहुभ्रूणता के लिए एक और शब्द है, थोड़ा सा कठिन है, पर लोग ये ना कहें कि मैंने कोई चीज़ छोड़ दी, वो है नाइन बैंडेड आर्मेल्डिलो। ये एक ऐसा गुण है जिसके कारण एक समान चार पौधे विकसित होते हैं बीज से, और इन सभी पौधों में इस गुण के कारण उनमें सब में जो उनकी मातृ पौधा होता है जिससे वो बीज बना होता है उसके गुण होते हैं। मुझे लगता है अभी तक आपको ये निश्चित रूप से पता चल गया होगा कि नींबू के पौधे जो बीज से बनते हैं उनमें वही गुण होंगे जिस पौधे का वो बीज होगा, और इसीलिए वैज्ञानिकों ने इसको बीज से बनाना चुना। क्यों चुना, इसके भी कई कारण हैं, अब वो भी सुन लीजिए।
उनमें पहला कारण ये है कि नींबू पर ग्राफ्टिंग या गुट्टी करना थोड़ा मुश्किल होता है, चूंकि कांटे होते हैं। दूसरा कारण यह है कि ये सब जगह पॉसिबल नहीं है। गुट्टी बनाने के लिए एक निश्चित समय होता है, वातावरण में नमी होनी चाहिए। क्या आपको किसी ने बताया है कि नींबू के गुट्टी के पौधे बंगाल में ही क्यों बनते हैं अधिक? नहीं बताया ना। इसलिए नहीं बताया कि वहाँ पर हमेशा नमी बनी रहती है, चूंकि समुद्र के किनारे है, और 12 महीने में लोग गुट्टी से पौधे बनाते हैं। बहुभ्रूणता में एक और शब्द का इस्तेमाल होता है, उसे अंग्रेजी में बोलते हैं अपोमिक्सिस। इसका मतलब होता है असंगजनन। असंगजनन क्या है? अब ये आपने देखा होगा कि किसी भी इंसान की उत्पत्ति तब होती है जब नर और मादा का मिलन होता है, यानी उसके अंडे होते हैं मादा के और नर का एक जो है ना जीवाणु होता है या स्पर्म जिसे हम बोलते हैं। उन दोनों के मिलने से भ्रूण बनता है, लेकिन इसमें तो अपने आप ही भ्रूण बनता है, इसलिए इसे कहते हैं असंगजनन, यानी जिसमें नर और मादा के मिले बिना ही भ्रूण की उत्पत्ति हुई। और जब नर नहीं मिला तो इसका मतलब है कि उसमें मादा वाले ही सारे गुण होंगे। अब भाइयों, इससे अधिक तो मैं समझा नहीं सकता, क्योंकि मैंने कभी बायोलॉजी पढ़ी नहीं, सिर्फ 10वीं तक पढ़ी थी। और मैं इस पर करीब 6-7 दिन बाद के कम से कम मैंने 50 पेज लिखे होंगे, और मैंने ये कोशिश की कि साधारण से साधारण भाषा में आपको कैसे समझा सकूं। अब मुझे पूरी उम्मीद है कि आप ये समझ गए होंगे कि हमें नींबू के बीजू पौधे ही क्यों लगाने चाहिए। अगर आपने मेरी वीडियो ध्यान से सुनी होगी तो डॉक्टर दिनेश पैठनकर ने 3 कारण बताए थे, और उनमें से पहला कारण एक है कि बीजू से जो पौधा बनता है उसकी उम्र लगभग 30 वर्ष होती है, यानी गुट्टी और ग्राफ्ट से बने पौधे से लगभग दोगुनी। इससे आपकी बचत होगी। ये मैं नहीं कह रहा, मैं कोई नर्सरी वाला नहीं हूँ, मैं कोई विक्रेता नहीं हूँ, मैं तो आप लोगों का ज्ञान बढ़ा रहा हूँ, मैं तो आप लोगों को पढ़ाने लिखाने का काम कर रहा हूँ कि आप किसी की भी बातों में आकर भ्रमित ना हों। इसीलिए मैं बार-बार ये कहता हूँ कि आप मेरी बातों पर भी विश्वास न करें, उन्हें किसी से वैज्ञानिक से पूछें, किसी बायोलॉजी के किसी टीचर से पूछें, और या उसे गूगल करें। एक शब्द टाइप करिए Polyembroyne, आपको पता चल जाएगा। दूसरा कारण है कि जो बीजू का पौधा होता है उसका तना और जड़ें ग्राफ्टिंग वाले पौधे से ज़्यादा मजबूत होता है।
और तीसरा कारण होता है कि इसमें गुट्टी और उसकी अपेक्षा रोग कम आते हैं। आप किसी भी, आप ऐसा करिए, दो बाग चुन लीजिए, एक गुट्टी वाले पौधे का और एक बीज वाले पौधे का, और दोनों को देखिए। क्या आपने कभी कोशिश की है कि महाराष्ट्र में और गुजरात में बीजू पौधे ही लोग क्यों लगाते हैं, जो कि नींबू का गढ़ है? हमें किसी ने बताया, एक कागज़ निकाला और उस पर बताया कि एक बीघे में 500 पेड़ लगा दो हाई डेंसिटी में, एक पेड़ से हमारे से पौधा ले जाओ 300 रुपये का, 3 फुट का, और अगले साल ही उससे 20 किलो बीज मिलेंगे, चूँकि अभी उस पर फूल आ रहे हैं। अरे भाई गुट्टी का है तो फूल तो आएंगे ही। और 20 किलो मल्टीप्लाइड बाई 300 पौधे कितना किलो हो गया, और उससे अगले साल दुगने बनेंगे, और वो कागज़ पर ही आपको लखपति बना देते हैं। ऐसा नहीं है। आप स्वयं परीक्षण करिए, एक साल देर होगी आपकी, आप एक बीजू पौधा लगाइए या 5 बीजू पौधे लगाइए, 5 ग्राफ्टिंग लगाइए, और ज़रा उनकी तुलना करिए 3 साल बाद, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। तो ये कारण थे और ये मैंने बताया था। चलिए इसे तो यहीं विश्राम देते हैं। अब किसान भाइयों, मेरे सामने एक समस्या है जो मेरी थोड़ी पर्सनल है और आपसे संबंधित है, मैं उसे साझा करना चाहता हूँ। किसान साथियों, मुझे प्रतिदिन लगभग 30 से 40 फ़ोन और इतने ही लगभग व्हाट्सएप पर मैसेज आते हैं। किसान क्या करते हैं, जो मेरी 15 फरवरी की वीडियो है 2019 की, वो सबसे ज़्यादा देखी गई है, करीब उसके 2.5 लाख से ज़्यादा व्यू हो चुके हैं। और उसे देखते हैं और उसके बाद कोई भी कटिंग की वीडियो देखते हैं और तुरंत मेरे को फ़ोन मिला लेते हैं। उस वक्त मैंने भी नहीं सोचा था कि इतनी पॉपुलर होगी और इतने लोग मुझे फ़ोन करेंगे। वो न तो मेरी वेबसाइट पे जाते हैं जिसका के एड्रेस मैं हर वीडियो के अंत में देता हूँ, न अगली वीडियो देखते हैं और मेरे से सवाल करना शुरू कर देते हैं। चलिए यहाँ तक तो ठीक है। अब वो सवाल कैसे करते हैं, एक पौधे का पत्ती दिखाएंगे, कहेंगे जी मेरे पौधे में ये पीली पड़ रही है, ये मर रहा है। फिर मैं ये पूछूंगा भाई कितने साल का है, तो वो बताएगा जी ये 3 साल का है। फिर इसमें खाद कब दिया था। इसी तरह से मुझे कम से कम 10 बार उससे पूछना पड़ता है। फिर पता चलता है कि 200 में से सिर्फ 2 पौधों की ऐसी हालत है। अरे भाई ये तो सभी कहते हैं कि 10% पौधे अगर ख़राब हो जाएं तो कोई चिंता की बात नहीं, किसी भी कारण से हो सकते हैं।
लेकिन आप इतने परेशान क्यों हो? दूसरा है कि किसी के घर में एक पौधा है, उसको भी मेरे लिए पूरा टाइम चाहिए, और कोई भी आदमी न तो सही फोटो भेजता है न पूरी बात बताता है, और उसको पूरी संतुष्टि चाहिए कि जैसे भाई ये कि सरकारी कॉल सेंटर है, जो कि मेरे लिए बहुत मुश्किल होता जा रहा है। मुझे उससे ये भी पता चलता है कि बहुत हद तक, ऐसा नहीं है सभी है, कुछ किसान बहुत ध्यान से काम करते हैं और सीखने की कोशिश है कि कुछ किसान सिर्फ अपनी जो इस वक्त समस्या है, इसे कहते हैं कि जब आग लगी तभी उस पर पानी डाल दो, उसके बाद बैठ जाओ, ये मत सोचो ये आग क्यों लगी थी। किसान भाइयों, मैं किसानों को मछली मारने की कला सिखाना चाहता हूँ, मैं उन्हें मछली मारकर नहीं देना चाहता, ये मैं बार बार कह रहा हूँ। इसलिए मैंने इस कार्य को अब थोड़ा कम करने का निश्चय किया है और पहली मई से मैं एक ग्रुप शुरू कर रहा हूं दूसरा, जिसमें के वही किसान होंगे जो इसकी वार्षिक फीस देंगे। वार्षिक फीस देने के पीछे सिर्फ एक कारण है कि मैं उन किसानों को चाहता हूं कि जो इसमें थोड़े धीर गंभीर हों, जिन्हें शौक हो करने का, और मैं उनकी पूरी सहायता करूंगा और एक ऐसा प्रारूप दूंगा, जब भी वो सवाल पूछेंगे कि उस प्रारूप को भर कर देंगे और जो भी उत्तर होगा हर उत्तर को वेबसाइट पर डाल दूंगा, ताकि जिससे दूसरे किसानों को भी भला हो। मैंने देखा है कि अभी जो टेलीग्राम पर ग्रुप है वहाँ पर लोग सवाल पूछते हैं। एक अभी भाई ने पपीते का सवाल पूछा, मुझे तो नहीं आता भाई पपीता, मैंने मना किया भैया मुझे अमरूद और नींबू के अलावा किसी के बारे में नहीं पता है। उसे उसकी उसके बाद में तीन चार लोगों ने नींबू या अमरूद का पूछा, मैंने जवाब दे दिया। अब उसकी जो पेशेंस है वो ख़त्म हो गई और वो कह रहा है जी मेरा भी जवाब दो। भाई जब मैंने बता दिया, उसके ग्रुप के इन्फॉर्मेशन में लिखा हुआ है कि यह सिर्फ नींबू और उसके लिए है, और जिसको हो, पता होगा अगर किसी दूसरे किसान को जवाब देगा, आप क्यों अधीर हो रहे हो इतने? तो इस सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, और मुझे ये भी पता है कि काफ़ी किसानों को पता है कि इस बीमारी का क्या इलाज है, क्योंकि ये बात पहले डिस्कस हो चुकी, लेकिन या तो मैं अभी नहीं है ऑनलाइन या आज नहीं देखा है। इस किसान को भी ये इतना मतलब पेशेंस नहीं है कि ये थोड़ा इंतज़ार करे, एक दिन तो कम से कम इंतज़ार करे। और अब उन किसानों को भाई जिसे आता है अब उसे देखना है कि वो फ्री है या नहीं है। मेरी तरह तो सब नहीं हो सकते या नहीं बता सकते। हाँ, कुछ किसान हैं जो तुरंत उत्तर देते हैं, कुछ किसान हैं जब उन्हें काम होगा तभी आएंगे, बाकी उसके में मैं कभी विजिट भी नहीं करेंगे। कुछ किसान हैं जो हमेशा सुनते रहेंगे, काम की चीज़ है उसे नोट कर लेंगे, बाकी कोई इंटरफेयर नहीं करेंगे। नहीं, मुझे वे किसान चाहिए जो एक किसी भी डिस्कशन में हिस्सा लें, किसी भी वार्ता में हिस्सा लें, उसमें अपने विचार रखें। जब हम सब किसी बात पर विचार रखेंगे तो निर्णय सही होगा। तो किसान भाइयों, मुझे उम्मीद है कि आज के बाद आप हमेशा बीजू पौधे ही लेंगे, बाकी आपकी मर्जी। हाँ, इतना ज़रूर है कि मैं आपको अच्छे बीजू पौधे प्रमाणित नर्सरी से दिलाने में सहायता कर सकता हूँ। और मैं जब आपको, अगर आप मेरे यहाँ से पौधे लेंगे तो मैं ये भी बताऊंगा आपको कि ये पौधे मैंने वहाँ से ख़रीदे हैं, आप चाहे वहाँ से ख़रीद लो, आप ख़रीद लो या मेरे यहाँ से उठा लो। बाकी और मेरा इसे कोई बिजनेस करने का कोई भी विचार नहीं है, सिर्फ आपकी सहायता करने का है। ये लॉकडाउन का पीरियड आ गया, वरना अभी तक मैं गुजरात और मध्य प्रदेश का टूर लगा चुका होता। अभी मुझे तीन जगह और जाना है, मुझे पता चला है कि वहाँ नर्सरी बहुत अच्छी है, मैं वहाँ जाऊँगा और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा किसानों को कम दाम पर अच्छी गुणवत्ता के पौधे मिले। इसी के साथ विदा लेता हूँ। घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और हाँ, कल 5 अप्रैल को रात को 9 बजे 9 मिनट के लिए दिया जलाना और भारती माँ की वंदना करना न भूलिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।